हरे कृष्णा। नव वर्ष की आप सभी को बहुत बहुत बधाई unlock numerology और अतुल्य निमाई दास की तरफ से। ये पूरा वर्ष आपके समस्त जो इच्छाएं हैं उनको पूर्ण करे और भगवान श्री श्री राधा कृष्ण का जो आशीर्वाद है वो आप सभी पे बरसे। ठीक है जी, तो इसी आशा के साथ आप सभी के लिए नया वीडियो लेकर आए हैं और बताएंगे इस वीडियो में कि JANUARY मंथ जो है वो आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है। तो ध्यान से देखिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा, बहुत ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं है, परंतु एक पेन या पेंसिल और कागज़ लेके ज़रूर बैठिएगा। इस वीडियो में भी आप सभी के लिए कुछ ना कुछ कैलकुलेशन ज़रूर बताएंगे और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके सामने रखेंगे जो आपको हेल्प करेगी JANUARY मंथ को अच्छे से पूरा बेनिफिट उठाने के लिए। परंतु उससे पहले दो इंपॉर्टेंट सूचनाएं आपको देना चाहेंगे। पहली सूचना यह है कि हमारा जो रिकॉर्डेड कोर्स है Numerology का, वो उसके ऊपर पूरे JANUARY मंथ के अंदर डिस्काउंट चलने वाला है। अभी वो कोर्स फाइव ट्रिपल नाइन का है, या, यानी कि लगभग छः हज़ार रुपये का। JANUARY मंथ के अंदर इस कोर्स पर एक हज़ार रुपये का डिस्काउंट चलेगा, यानी कि उसकी प्राइस होगी four triple nine, five thousand rupees. तो जल्दी से वो कोर्स ले लीजिए, पूरा प्रोफेशनल कोर्स है, उसके सारे कोर्स के कंटेंट जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बहुत ही सरल तरीके से समझाया है, बहुत ही ज़बरदस्त इस कोर्स का फीडबैक आया है। तो नव वर्ष नव वर्ष पे आप सभी के लिए unlock numerology की तरफ से ये सौगात है, इसका पूरा फ़ायदा उठा लीजिए। और दूसरी जो इम्पॉर्टेंट सूचना वो ये है कि अब हमने वास्तु का भी स्टार्ट कर दिया है कंसल्टेशन देना ऑनलाइन। ऑफलाइन तो चल ही रहा है, अगर आप चाहें कि हम आपके शहर में आपके पास आकर कंसल्टेशन दें तो वो भी अवेलेबल है। अगर आप ऑनलाइन भी लेना चाहें कॉल पर तो वो भी अवेलेबल है। तो वो किस तरीके से होगी वो आप हमारे नंबर्स आपके सामने आ ही रहे हैं, उन पर कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको हम बता देंगे। ठीक है जी, तो चलिए इस वीडियो को फटाफट से शुरू कर देते हैं। सो, अब आपको करना क्या है जानने के लिए कि JANUARY मंथ आपके लिए क्या सौगात लाया है, किन चीज़ों को आपका ध्यान रखना है, किन चीज़ों से आपको बेनिफिट हो सकता है, कौन सी वो आदतें हैं, कौन से वो आपके एफर्ट्स हैं जो आपको आपके लिए फ्रूटफुल रह सकते हैं। सो, कैसे समझें कि JANUARY का मंथ हमारे लिए कैसे जाने वाला है। देखिए, सिंपल कैलकुलेशन आपको बताऊंगा। पुराने वीडियोस में रिसेंटली भी जो पिछली बार हमने वीडियो डाला था उसमें भी हमने समझाया था पर्सनल ईयर निकालने को। ठीक है, पर्सनल ईयर कैसे निकालते हैं, जो पहली बार बहुत लोगों को तो शायद पता ही होगा, नहीं पता है तो एक बार डिस्क्रिप्शन में जाके हमारे पुराना वीडियोस भी देख लीजिए, उसमें हमने बताया है एक से लेकर नौ तक जो पर्सनल ईयर है उनके बारे में, तो आप वो भी देख लीजिए, वो भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, उसमें हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई हैं। अब कैलकुलेट कैसे करते हैं पर्सनल ईयर, जो पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, उनके लिए बता देता हूँ एक बार।
सिंपल तरीका होता है। 2024 की बात कर रहे हैं हम, तो 2024 के लिए हम अपना पर्सनल ईयर कैसे निकालेंगे। पर्सनल ईयर का मतलब होता है कि एक पर्टिकुलर साल हमारे लिए क्या कुछ देने वाला है हमको। तो कुछ नहीं करना, आपको तीन चीजें लेनी है, एक आपका बर्थ डेट, एक आपका बर्थ मंथ और 2024, ये तीन चीजें लेनी है। एग्जाम्पल के तौर पे ले लेते हैं, किसी का जन्मदिन मान लीजिए 15 नवंबर को आता है किसी भी साल में, तो उसका कैसे निकालेंगे, 15 प्लस नवंबर का 11 प्लस 2024, एक प्लस पाँच छः, छः प्लस एक सात, सात प्लस एक आठ, 2024 को ऐड कर देंगे तो 8 आ जाता है, तो 8 प्लस 8 हो गया 16। ठीक है, 16 को और सिंगल डिजिट में ले जाएंगे, 1 plus six is equals to seven. तो जिस भी इंसान का 15 नवंबर को जन्मदिन आता है उसका पर्सनल ईयर हो जाता है 2024 में 7। ठीक है, अब पर्सनल मंथ कैसे निकालेंगे? हाँ, इससे एक स्टेप और आगे चल रहे हैं अपन आज पर्सनल मंथ के बारे में। तभी तो JANUARY की बात करेंगे, JANUARY एक मंथ है, एक महीना है, तो महीना कैसे, महीने के बारे में हम कैसे जान सकते हैं? तो आप अपना पर्सनल मंथ ईयर जो निकाला है आपने 7, मान लीजिए एग्जाम्पल ले रहे हैं, ये वाला जो एग्जाम्पल है इसका 7 आया है। अब ये जानना चाहता है कि इसका JANUARY कैसा जाएगा, तो करना क्या है, JANUARY को हम किस नंबर से डिनोट करते हैं, 1 से। ठीक है, तो अपना पर्सनल ईयर प्लस 1 कर दीजिए JANUARY का, तो टोटल कितना आ गया, 8 आ गया। यानी कि इस इंसान का जो पर्सनल मंथ है JANUARY का, वो 8 के रिजल्ट देगा। JANUARY इस इंसान का पर्सनल मंथ 8 कहलाएगा। अब पर्सनल मंथ 8 क्या देगा वो हम आज इस वीडियो में लेंगे। तो पर्सनल मंथ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 तक हम पूरा इस वीडियो में आपको बताएंगे। ठीक है जी, तो आप सब अपना पर्सनल मंथ निकाल लीजिए, पहले पर्सनल ईयर कैलकुलेट कर लीजिए, फिर JANUARY का 1, वो सबका सेम ही रहेगा, 1 ही ऐड करना है अपने पर्सनल ईयर के अंदर। जो भी आपका आएगा वो सिंगल डिजिट में ही आएगा। ठीक है, डबल डिजिट में आता है तो उसको सिंगल में ले जाइए, जैसे 11 आया तो 1 प्लस 1 करके 2 कर दीजिए, 12 आया तो 1 प्लस 2 करके, इस तरीके से। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिंगल डिजिट में अपन को जाना है। तो 1 से लेकर 9 के बीच में ही आपका पर्सनल मंथ निकलेगा। तो आज हम लेंगे 1 से लेकर 9 तक एक एक करके कि अगर किसी का प-, JANUARY पर्सनल मंथ 1 है तो उसको क्या रिजल्ट मिलेंगे, अगर JANUARY किसी का पर्सनल मंथ 2 है तो उसको कैसे रिजल्ट मिलेंगे, किसी का 3 आ रहा है, 4 आ रहा है, 5 आ रहा है, 6 आ रहा है, 8 9 तक। ठीक है जी, तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, अगर JANUARY का मंथ आपका पर्सनल मंथ 1 आ रहा है, JANUARY का नंबर भी 1 है और आपका पर्सनल मंथ भी 1 आ जाता है। पर्सनल मंथ कैसे निकलेगा बता चुका हूं, आपकी डेट दोबारा बता रहा हूं, बार बार इसलिए बताता हूं ताकि आपको क्लियर हो जाए। रिपीट सिर्फ इसलिए करना पड़ता है कि कई लोगों को एक बार में समझ में नहीं आता, इसलिए कर रहा हूं। आप चाहें तो इसको आगे बढ़ा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और मेरे बोलने का तरीका थोड़ा सा ठहराव लेकर है, तो आप वीडियो को थोड़ा सा तेज़ भी करके सुन सकते हैं या आगे भी चला सकते हैं, 1.25x या 1.5 स्पीड भी करके चला सकते हैं, क्योंकि मेरे बोलने का तरीका थोड़ा सा ठहराव लेकर है, मैं थोड़ा आराम से बोलता हूँ, तो आपको 1.5 में भी समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो आपको धीरे धीरे चलने की ज़रूरत नहीं है, फास्ट भी चल सकते हैं आप। तो दोबारा इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि समझ में आ जाए। तो जिस मान लीजिए 15 नवंबर का हमने एग्जाम्पल लिया, तो 15 नवंबर का कैसे निकालेंगे? पर्सनल मंथ सिंपल 15 प्लस 11 प्लस 2024 तक तो हमने बता ही दिया था, इसको ऐड कर लिया, प्लस वन करना है। तो आप सबको प्लस वन करना है क्योंकि JANUARY का एक है, उसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। आखिरी में पर्सनल मंथ निकालने के लिए आपको अपने पर्सनल ईयर में वन ऐड करना है, क्योंकि हम JANUARY की बात कर रहे हैं। जब हम फरवरी की बात करेंगे, वो वीडियो जब आएगा तब टू ऐड करना है, वो भी सबके डिटेल में सेम रहेगा। ठीक है जी। तो अगर आपका पर्सनल मंथ वन आ रहा है JANUARY, तो क्या हो सकता है, वन और वन कोइंसाइड हो रहे हैं, तो यानी कि आपके पास अपॉर्चुनिटीज आ सकती है। पहला वन नंबर क्या होता है, शुरुआत है। तो JANUARY वैसे भी पहला मंथ हो गया साल का, और आपका पर्सनल वन मंथ भी अगर वन आ गया तो आपकी एक बहुत जबरदस्त शुरुआत हो सकती है, अपॉर्चुनिटीज आ सकती हैं, अच्छे आइडियाज आ सकते हैं आपके दिमाग में, जो कि आप आगे, जो आपको आगे लाइफ में बढ़ने के लिए हेल्प कर सकते हैं, ग्रोथ मिल सकती है। इस महीने में आपको हो सकता है आप जिस प्रमोशन का वेट कर रहे हो वो प्रमोशन आपको मिल जाए, या आप जो काम शुरू करना चाहते हैं वो काम करने के लिए, ये स्टार्ट करने के लिए आपके लिए बहुत अच्छा समय हो सकता है, क्योंकि पर्सनल मंथ आपका वन आ गया है। न्यू रिलेशनशिप्स आपके डेवलप हो सकते हैं। हो सकता है शादी करना चाह रहे हैं तो शादी हो जाएगी, या फिर अगर आप किसी पार्टनरशिप में को ढूंढ रहे हैं कि यार मैं अपने काम के लिए एक अच्छा कोई पार्टनर ढूंढ रहा हूँ जो मुझे आगे सपोर्ट कर सके मेरे काम के अंदर, तो वो आपको मिल सकता है। मैंने बताया आइडियाज़ अच्छे आ सकते हैं, लीडरशिप स्किल्स आप में डेवलप हो सकती है और better multi source income develop हो सकते हैं, ज़्यादा एक से ज़्यादा सोर्सेज डेवलप हो सकते हैं आपकी इनकम के लिए। ठीक है जी, तो आउट एंड आउट ये मंथ आपके लिए अच्छा जाने वाला है। नेगेटिव क्या हो सकती है इस मंथ के अंदर? इस मंथ में आप थोड़े से आर्ग्यूमेंटेटिव हो सकते हो, थोड़े से वायलेंट हो सकते हो, थोड़े से एग्रेसिव हो सकते हो। एक है ना ईगो आ सकता है, क्योंकि आपका JANUARY भी वन है और पर्सनल मंथ भी वन आ रहा है, तो वन और वन दोनों कोइंसाइड हो रहा है, तो यहाँ पर थोड़ा सा आप में ईगो या एग्रेशन आ सकता है, तो स्टबननेस आ सकती है, एडमेंसी आ सकती है, थोड़ा सा इन चीज़ों का आपको ध्यान रख के चलना है। तो इसको एनहांस कैसे करेंगे इस मंथ को? तो आप कोई नई चीज़, कोई नया आइडिया इंप्लीमेंट करिए, काम करने के तरीके को थोड़ा सा और क्रिएटिव बनाइए, काम करने के तरीके में कुछ नई चीज़ ऐड करिए, ये चीज़ें आपको हेल्प करेंगी। उसके अलावा आप अगर कुछ फेवर किसी से मांगना चाह रहे हैं, फेवर मांगिए। प्रमोशन आपको मिल सकता है, पर कई बार होता है जब तक हम मांगेंगे नहीं तब तक प्रमोशन नहीं मिलेगा, तो प्रमोशन की अर्जी लगा दीजिए कि भैया करवा दो, अब बहुत टाइम हो गया, प्रमोशन नहीं मिला है। तो ये चीज़ें आप कर सकते हो। उसके अलावा आप क्या कर सकते हो, उसके अलावा कोई ऐसी चीज़ कर सकते हो जो कि आप क्विक डिसीजंस लेना शुरू करो। बहुत ज़्यादा सोचने में पड़ जाओगे ना तो कभी भी प्लानिंग प्लानिंग एक्चुअली में तब सक्सेसफुल कहलाती है जब वो इम्प्लीमेंट हो जाती है। अगर हम उसको इम्प्लीमेंट ही नहीं करेंगे तो कोई मतलब नहीं है प्लानिंग का, ठीक है। तो थोड़े से क्विक हो जाइए डिसीजंस लेने में। अगर नहीं आ, ले पा रहे हैं क्विक डिसीजंस तो मैं आपको एक अच्छी सी रेमेडी बता देता हूँ। जहाँ भी जो आपका ऑफिस है वहाँ पर 33 नंबर लिख लीजिए, चाहे बोर्ड पे सामने लगा लीजिए, कोई बड़ा पोस्टर चिपका लीजिए वॉल के ऊपर या आपके डेस्क के ऊपर, अपनी जो जिस डेस्क पे आप बैठते हैं वहाँ पर कोई आ, चिपका लीजिए कुछ या लिख लीजिए अपने हाथ से। लैपटॉप पे अगर आप काम कर रहे हैं तो लैपटॉप के ऊपर 33 लिख लीजिए पेन से, परमानेंट मार्कर से, जो आपको दिखता रहे सामने। आपका जो लैपटॉप है, जो आपका डेस्कटॉप है जिस पे आप बैठ के काम करते हैं, उसके वॉलपेपर को 33 लिख लीजिए वहाँ पर कुछ निकाल के गूगल से। आपका जो मोबाइल है उसके जो स्क्रीन का वॉलपेपर है उसको 33 पे लिख लीजिए। तो ये ये रेमेडी सिर्फ आपके लिए नहीं, ये रेमेडी सभी लोगों के लिए, चाहे आपका पर्सनल मंथ एक आ रहा हो चाहे नौ आ रहा हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये रेमेडी बहुत अच्छी है, डिसीजन मेकिंग में आपको हेल्प करेगी। तो अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है डिसीजन मेकिंग से, जो आपको आ सकती है, स्पेसिफिकली पर्सनल मंथ वन के बारे में बता रहा हूँ, या कोई भी किसी को भी अगर डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम आ रही है तो उसमें आप ये रेमेडी अपना सकते हैं, ठीक है जी। तो ये बात थी पर्सनल मंथ वन के बारे में। अब पर्सनल मंथ टू के बारे में बात करते हैं कि जिसका JANUARY पर्सनल मंथ टू आ रहा है, यानी कि आपका पर्सनल ईयर जो आपने निकाला था प्लस एक नंबर JANUARY का इज इक्वल्स टू अगर टू आ रहा है, उनके लिए क्या कुछ मिलने वाला है JANUARY मंथ में, आइए देखते हैं। तो अगर आपका JANUARY पर्सनल मंथ टू आ रहा है तो करना क्या पड़ेगा आपको? करना ये पड़ेगा कि ये जो मंथ है आपके लिए दो नंबर जो है मून का नंबर है, चंद्रमा का नंबर है, हार्मनी का नंबर है, कोऑपरेशन का नंबर है, रिलेशनशिप्स का नंबर है। तो आपको कोऑपरेट करके चलना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है। आपको नए दोस्त मिल सकते हैं, पुराने जो रिलेशनशिप है वापस से रिवाइव हो सकते हैं, नए रिलेशनशिप्स बन सकते हैं। तो ये जो मंथ है ये थोड़ा सा आपको रिलेशनशिप्स के टुवर्ड्स खींचेगा और आपका भी दिल करेगा कि मैं अपने जो रिलेशनशिप्स हैं, उन रिलेशन रिलेटिव्स हैं, चाहे वो फ्रेंड्स हो चाहे आपके ब्लड रिलेशन हो, कोई भी, उनके साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करूं। इस मंथ में थोड़ा सा आपको डिप्लोमेटिक होना पड़ेगा, थोड़ा सा रिसर्च के अंदर ज़्यादा जाना पड़ेगा, बोलने से पहले सोचना पड़ेगा। देखिए, डिप्लोमा जब मैं डिप्लोमेटिक होने की बात करता हूँ तो इसका मतलब ये नहीं कि सामने कुछ और है और अंदर कुछ और है, वो हिपोक्रेट होता है, डिप्लोमेट नहीं होता। डिप्लोमेट का मतलब ये है कि आप किसी एक पर्सन का किसी भी एक तरी साइड एकदम लेने से पहले थोड़ा सा सोच लीजिएगा कि अगर मैंने एकदम से किसी व्यक्ति का दो मान लीजिए, क्योंकि लोग आपके पास आएंगे, आपका पर्सनल मंथ टू आ रहा है JANUARY में, तो हो सकता है लोग आपके पास आए सुलह करवाने के लिए, कॉम्प्रोमाइज़ करवाने के लिए कि यार तू थोड़ी सी हेल्प कर देना भाई। तो आप एकदम से एक जने का साइड ले लोगे तो शायद आपको प्रॉब्लम आ सकती है। तो यू हैव टू बी बहुत ज़्यादा सोच विचार कर ही कुछ करिएगा, अदरवाइज थोड़ी सी प्रॉब्लम आपके लिए हो सकती है। उसके अलावा आपको टैक्टफुल होना पड़ेगा, चीज़ों को टैक्टिकली समझना पड़ेगा, डिटेलिंग में जाना पड़ेगा, रिसर्च कर कर ही आगे बढ़ना पड़ेगा किसी भी चीज़ के लिए। तो दो नंबर क्योंकि आपका पर्सनल मंथ बन रहा है तो नेगेटिव्स क्या हो सकते हैं, आप मूडी ज़्यादा हो सकते हो, मूड स्विंग्स बहुत ज़्यादा आ सकते हैं, इमोशनल ज़्यादा हो जाओगे, हो सकता है किसी से आपका इमोशनल फाइट सा हो जाए, आप कोल्डनेस आ जाए रिलेशनशिप में, नर्वसनेस भी आ सकती है, आपको ये चीज़ ध्यान रखिएगा। हेल्थ प्रॉब्लम्स भी आ सकती हैं, तो ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा अपने मन को कंट्रोल करके रखिएगा। इस मंथ के अंदर कोशिश करिए, क्योंकि दो नंबर आ रहा है पर्सनल मंथ आपका, तो दो नंबर की रेमेडीज़ कर सकते हैं, चंद्रमा की रेमेडीज़ कर सकते हैं, रात को चांदनी में वॉक कर सकते हैं आप। अ, अगर चांदी पहनना चाहें तो चांदी का कोई चेन या चांदी का कोई कड़ा आप अपने हाथ में पहन सकते हैं, तो ये आपको हेल्प करेगा। या फिर मून का मंत्र, मतलब चंद्रमा का मंत्र कर सकते हैं, ओम सोम सोमाय नमः, बड़ा ही सिंपल सा मंत्र है, मन में करिएगा, बोलकर नहीं करना, ठीक है। कम से कम दस मिनट करिएगा तो आपको हेल्प होगी। तो आपको इस मंथ को एनहांस करने के लिए क्या-क्या चीज़ें करनी पड़ेगी वो मैं आपको बता देता हूँ कि आपको कोऑपरेशन बहुत ज़्यादा चाहिएगा, सब लोगों को मिला के चलिए, रिलेशनशिप को बिल्ड करते हुए चलिए और लोगों की सहायता करिए, उनकी हेल्प करिए अगर वो आपसे हेल्प मांगते हैं, बजाय कि उनको रिजेक्ट कर देना या एकदम से एक्सेप्ट कर लेना, इस पे मत पड़िए, बीच का रास्ता ढूंढिए, न्यूट्रल रह के करने की कोशिश करिए तो आपको हेल्प मिलेगी। उसके अलावा आपको पुराने जो ड्यूज़ हैं उनको क्लियर करते हुए चलिए। अगर कोई भी पुराना ड्यू चल, चला आ रहा है उसको क्लियर कर दीजिए, ये मंथ आपको उसमें हेल्प करेगा ताकि आप आगे अपनी जो आने वाला जो टाइम है उसमें नई चीज़ों को, नई चीज़ों से बेनिफिट कैसे उठा सकेंगे, ठीक है। उसके अलावा आप क्या कर सकते हैं कि अगर आपके किसी भी इंसान के साथ कोई लड़ाई झगड़ा चल रहा है तो उसको सॉल्व करते हुए चलिए। ज़्यादा अपने कोई भी नेगेटिव चीज़ों को अपने से दूर करने का ये टाइम है। ये मंथ आपके लिए कह रहा है कि भैया पुरानी जो ये लड़ाई झगड़े चल रही है या किसी से भी कोई तू तू मैं मैं चल रही है, कोई कोल्डनेस चल रही है, तो उसको क्लियर करते हुए चलिए, ठीक है जी। तो ये था दो के बारे में। अगर आपका JANUARY पर्सनल मंथ दो आ रहा है तो आपको ये ये चीज़ें करनी चाहिए, ठीक है। तो अब बात करते हैं कि जिनका JANUARY मंथ पर्सनल मंथ तीन आ रहा है तो वो क्या, उनके लिए कैसा जाएगा JANUARY. तो आइए देखते हैं। तो पर्सनल मंथ तीन का मतलब क्या है, JANUARY बता दिया है स्टार्टिंग में ही, पर्सनल ईयर निकाल लो प्लस एक JANUARY का जो नंबर है उसको ऐड कर दो, अगर उसका टोटल तीन आ जाता है तो वो आपके लिए क्या सौगात लाएगा। तीन नंबर गुरु का मंथ है, गुरु का नंबर है, तो सेल्फ एक्सप्रेशन का नंबर है, फ्रीडम का नंबर है, आपके लिए एंटरटेनमेंट का नंबर है, आपके लिए एंटरटेनमेंट होगा, आपके लिए अच्छा समय जाने वाला है। हो सकता है आप कहीं घूमने निकल जाएं, हो सकता है कि आप किसी बिजनेस से रिलेटेड किसी ट्रैवल पे चले जाएं या पर्सनल लेवल फैमिली के साथ ट्रैवल पे कोई प्रोग्राम बन जाए, तो इस तरीके से ये चीज़ें आपके साथ हो सकती हैं। इसके अलावा ये जो पॉजिटिव होंगी आपके लिए, आप क्या होंगे, अट्रैक्टिव अपने आप को बना सकते हैं, इमेजिनेटिव बना सकते हैं। ये चीज़ें आपको एक्सप्रेशन लेकर आएगी। आप जो चीज़ों, आप जो चीज़ कहना चाहते हैं लोगों से, उस, उसमें आपको एक्सप्रेसिव बनाता है, एक्सप्रेसिव बनाएगा ये मंथ, ठीक है जी। उसके अलावा आप लोगों को इंस्पायर कर सकते हैं, लोग आपसे इंस्पायर हो सकते हैं। किस तरीके से आपको संभालना है, नेगेटिव क्या हो सकते हैं इस महीने में आपके लिए, वो ये हो सकता है कि आप ईगो, ईगोस्टिक हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा गॉसिप में जा सकते हैं, आपकी एनर्जी स्कैटर्ड हो सकती है, आप बहुत ज़्यादा खर्चा कर सकते हैं। ये तीन चार चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा, संभाल के चलिएगा। अब ये देखते हैं कि आप इस मंथ को एनहांस कैसे कर सकते हैं, इसके बेनिफिट्स कैसे उठा सकते हैं। तो आप अपने बिजनेस और अपने फैमिली के बीच में तालमेल बना के रखिए, बेटर रहेगा। फैमिली को पूरा टाइम दें, बिजनेस या आपका जो जॉब है उसको अपना टाइम दीजिए, बैलेंस बना के चलिए तो आपके लिए पॉजिटिव रहेगा। उसके अलावा आप अपने एक्सरसाइज, अपनी फिजिकल एक्सरसाइज को कभी छोड़िए मत, उसमें इन्वॉल्व रह के आप बहुत अच्छा कर सकते हैं। उसमें आपको डी स्ट्रेस होगा, आप फिजिकल एक्टिविटी करेंगे तो बहुत सारी चीज़ें वैसे ही प्रॉब्लम्स आपकी सॉल्व हो जाती हैं, क्योंकि एक्सरसाइज अपने आप में ब्लड सर्कुलेशन अच्छा करता है, उससे माइंड शांत रहता है, ठीक है जी। और उसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, आप अपनी जो मैंने पहले भी बताया कि स्कैटर्ड फोर्स जो है उनको एक्यूमुलेट करिए, फोकस करके एक ही डायरेक्शन में अपनी अपनी जो आ, सोच है और अपनी जो एनर्जी उसको लगाइए, ज़्यादा एक से ज़्यादा उसके अंदर मत जाइए, ठीक है जी। तो ये था तीन पर्सनल मंथ के बारे में। अब हम बात करते हैं चार पर्सनल मंथ के बारे में, देखिए वो हमारे लिए क्या कहता है। तो अगर JANUARY आपका पर्सनल मंथ चार बन रहा है, यानी कि आपका पर्सनल ईयर प्लस JANUARY का एक ऐड होके चार पर जा रहा है, यानी कि आपका पर्सनल मंथ फोर बन रहा है। तो फोर का मतलब क्या होता है, राहु का नंबर है, प्रैक्टिकलिटी का नंबर है, वर्क का नंबर है, एफर्ट्स का नंबर है, बिल्डिंग का नंबर है। बिल्डिंग का मतलब बिल्डिंग का नहीं, मतलब कि अपनी, अपने जो आपके जो एफर्ट्स हैं, जो आप काम कर रहे हैं, उसकी बिल्डिंग बनाइए, उसको आगे लेकर जाइए, अपने एफर्ट्स को खींचिए मत, वरना आपको प्रॉब्लम आ सकती है। पॉजिटिव्स क्या हो सकते हैं आपके लिए, आप हार्ड वर्किंग हो सकते हैं, आप गोल्ड गोल एंड ओरिएंटेड हो सकते हैं। आप जो गोल बनाना चाहते हैं, जिसके ऊपर काम करना चाहते हैं, उसकी तरफ ही सिर्फ आपका दिमाग जाएगा। आप सेविंग्स में बहुत ज़्यादा दिमाग लगा सकते हैं, ये आपके लिए पॉजिटिव हो सकता है। कुछ इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म की बात नहीं कर रहा मैं, करता भी नहीं, मैं लॉन्ग टर्म की बात करता हूँ हमेशा। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स में आपका दिमाग चल सकता है। अगर नहीं चल रहा तो आप सोच सकते हैं, कुछ ऑप्शंस आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। नेगेटिव क्या हो सकता है आपके लिए इस मंथ में कि हो सकता है कि एनर्जी थोड़ी सी लो रहे, थोड़ा सा नेगेटिव सोच की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि दिमाग को घुमाता है, थोड़ा सा इल्यूजन में डालता है राहु, तो राहु का नंबर बन रहा है तो थोड़ा सा आप क्या कर सकते हो कि नेगेटिव सोच ज़्यादा हो सकती है, स्ट्रेस बढ़ सकता है आपको। उसके अलावा क्या हो सकता है, आपको प्रेशर महसूस होता है, हो सकता है किसी भी चीज़ का, चाहे वो पर्सनल लेवल पे हो या प्रोफेशनल लेवल पे हो, प्रेशर बन सकता है। तो आपको प्रेशर को हटाना है, कैसे करना है, स्पिरिचुअलिटी से जुड़िए, डिसिप्लिन में आइए, राहु का मंत्र कर सकते हैं, ओम रांग राहवे नमः, बड़ा सिंपल मंत्र है, मन में करिए, दस मिनट करिए, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे आपको। एनहांस कैसे कर सकते हो बता ही दिया, राहु का मंत्र कर सकते हैं, इन सब चीज़ों का ध्यान रख सकते हैं। उसके अलावा हम बात कर सकते हैं कि आप कॉन्सेंट्रेट करें, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि आपके लिए कॉन्सेंट्रेट करें, आप अपने काम पर फोकस रहें। हार्ड वर्किंग तो आप हैं ही, इस मंथ में और हार्ड वर्किंग हो जाएंगे तो आप जो भी काम कर रहे हैं उसके, उसकी प्लानिंग बहुत ज़रूरी है, किस तरीके से करना है, क्या करना है, किन किन लोगों को अपने साथ जोड़कर चलना है, किन को नहीं जोड़कर चलना है, ये सारी चीज़ों को आपको डिज़ाइन करना पड़ेगा, एक स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी, तब जाके आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। ठीक है जी, तो ये था चार पर्सनल मंथ के बारे में। अब हम बात करते हैं अगर आपका पर्सनल मंथ पांच आ रहा है, यानी कि JANUARY जो है वो आपका पर्सनल मंथ पांच बन रहा है, वो कैसे बनेगा? आपका पर्सनल ईयर यानी कि आपका डेट प्लस मंथ प्लस 2024 प्लस JANUARY का एक नंबर ऐड होके लास्ट में पांच डिजिट आ रहा है, तो आपका पर्सनल मंथ पांच बनता है। वो पांच आपको क्या देने वाला है, आइए देखते हैं। पांच नंबर एक्सपेंशन का नंबर है, न्यू इंटरेस्ट का नंबर है, फ्रीडम का नंबर है। आप खुलकर जी सकते हैं, अपनी बात कह सकते हैं, जो आपका इंटरेस्ट है उसमें आप परस्यू कर सकते हैं, एक्सप्रेस कर सकते हैं चीज़ों को जो आप करना चाहते हैं। उसके अलावा आपके लिए पॉजिटिव क्या हो सकता है, आप सोशल हो सकते हैं। हो सकता है कि आपका सोशल जो ग्रुप है वो बड़ा हो जाए, बन जाए और ज़्यादा आप प्रोग्रेस कर सकते हैं। आपकी जो पर्टी जो अभी प्रेजेंट जिस काम को आप कर रहे हैं ऑलरेडी, उसमें आपको प्रोग्रेस मिल सकती है। उसके अलावा आपको प्रमोशंस मिल सकते हैं, आप वर्सेटाइल हो सकते हैं, कुछ और दस चीज़ें सीख सकते हैं। आपके को इंटरेस्ट है उनको अगर आप फॉलो करेंगे तो वो एक्लेमेशन मिल सकता है, आपको लोग अप्रिशिएट कर सकते हैं। नेगेटिव क्या दे सकता है पर्सनल मंथ पाँच आपको JANUARY का, वो आपको अनफोकस बना सकता है, आपको एक तरीके से आप ये समझ लीजिए डिटैच बना सकता है, आपको अनप्रिडिक्टेबल बना सकता है, पता नहीं क्या कर देगा, कब कर दोगे क्या, तो इस तरीके की फीलिंग आ सकती है या इस तरीके की चीज़ें आपका बिहेवियर में आ सकती है कि आप एकदम अनप्रिडिक्टेबल हो गए, अचानक से क्या कर रहे थे, अचानक से क्या कर दिया, वो क्यों? क्योंकि अनफोकस बना रहा है आपको। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि आपको फोकस को पकड़ के चलना है। लगातार मैं चीज़ों को कह रहा हूँ कि फोकस को पकड़ के चलिए, जो आप करना चाहते हैं अपने गोल को उस पर कॉन्सेंट्रेट करके चलिए। उसके अलावा कोई भी प्रोजेक्ट या रिलेशनशिप जो आप स्टैब्लिश कर रहे हैं वो लॉन्ग लास्टिंग हो सकती है, परंतु अगर आपने उसको ध्यान नहीं रखा उसके बारे में तो कोर्ट केस में आप फंस सकते हैं, चाहे प्रोफेशनल लेवल हो चाहे पर्सनल लेवल हो, इन दोनों ही लेवल पे आपको ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो बहुत ध्यान से चलना है। अगर आपका पर्सनल मंथ पाँच बन रहा है तो पॉजिटिव्स भी है और नेगेटिव भी थोड़े से एक्सट्रीम में चले जाते हैं। तो यहाँ पे बेस्ट क्या है, गणपति जी की पूजा करें, गणपति जी को आप कुछ भी भोग लगाएं, ऑफर करें। आ, उसके अलावा गणपति जी का मंत्र कर सकते हैं, ओम गम गणपति नमः, या फिर आप बुध का मंत्र कर सकते हैं, ओम बुम बुधाय नमः। ठीक है जी, तो ये था पांच पर्सनल मंथ के बारे में। अब बात करते हैं पर्सनल मंथ छः। अगर JANUARY पर्सनल मंथ छः बन रहा है किसी का, यानी कि आपका डेट, आपका मंथ, आपका 2024 प्लस JANUARY का एक नंबर अगर टोटल में सिक्स आ रहा है सिंगल डिजिट के अंदर जाकर, बार बार बोल रहा हूँ सिंगल डिजिट में, ऑब्वियसली इतने सारे नंबर को ऐड करेंगे तो डबल डिजिट में जाएगा ही जाएगा, तो वो डबल डिजिट जो है उसको और ऐड करके आप सिंगल डिजिट में ले जाइए। ठीक है, कई बार लोग 28 में कंफ्यूजन हो जाता है कि यार 28 को जब ऐड करते हैं तो 10 बनता है, अब क्या करें, अरे तो भैया वन और जीरो को भी तो ऐड करोगे ना तो वन आ जाएगा। ठीक है, उसी तरीके से ऐड करके अगर सिक्स में जा रहे हो तो छः नंबर आपके लिए क्या कहेगा, आइए देखते हैं। तो पर्सनल मंथ अगर छः बन रहा है JANUARY का मंथ, तो आपके लिए छः नंबर क्या डिनोट करता है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज को, हेल्थ को, आपकी फैमिली को डिनोट करता है। इन चीज़ों के प्रति आपका झुकाव ज़्यादा रहेगा JANUARY के महीने में। पॉजिटिव क्या है, लव एंड केयर मिल सकती है आपको, अच्छी रिलेशनशिप बिल्ड हो सकते हैं, अच्छी, अगर आप सोच रहे हैं आप अपने बिलवेड के साथ शादी करने की सोच रहे हैं, हो सकता है JANUARY में आपकी शादी हो जाए, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। सोशल सर्कल भी जो है आपका बड़ा हो सकता है। देखिए जब नए रिलेशनशिप्स बनते हैं तो सर्कल ऑब्वियसली लोगों से ज़्यादा लोगों से आपकी पहचान होने लगती है। उसके अलावा आप रिस्पेक्ट मिल सकता है सोसाइटी के अंदर, आपको बहुत ज़्यादा बैलेंस लाइफ मिल सकती है। जो बैलेंस आप ढूंढ रहे थे बहुत टाइम से, इस महीने में जाकर आपको वो बैलेंस मिल सकता है। नेगेटिव क्या हो सकता है आपके लिए, आप दूसरों की बात से एडजस्ट हो सकता है होने में प्रॉब्लम आए आपको, आप सेल्फिश हो सकते हैं, थोड़ा सा एक सेल्फ मोटिव के बारे में ज़्यादा कि नहीं मैं अपना काम कर लेता हूँ, मैं अपने बारे में ज़्यादा सोचने लग जाऊँ, ये चीज़ें आ सकती हैं। तो इन चीज़ों से थोड़ा सा बच के रहना पड़ेगा आपको। एनहांस कैसे कर सकते हो, फिर वही बात करेंगे कि इस महीने को आप एनहांस कर कैसे करोगे, कैसे करना है। आपको अपनी फैमिली का पूरा सपोर्ट चाहिए, आपको अपने फ्रेंड्स रिलेटिव्स का पूरा सपोर्ट चाहिए। तो इन लोगों को कभी डिसरिस्पेक्ट मत करिए। इन लोगों से हमेशा एक हम्बल, एक इन ह्यूमेन एक रिलेशनशिप बिल्डअप करके रखिए। उसके अलावा अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पहचानें, क्योंकि पर्सनल मंथ सिक्स क्या कहता है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़। तो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पहचानना शुरू करिए। कैसे आप एक रिस्पॉन्सिबल इंसान बन सकते हैं उसके ऊपर ध्यान लगाएं। साथ ही साथ आप किसी क्रिएटिव चीज़ से जुड़ सकते हैं आप। उसके अलावा आप किसी एजुकेशनल कोई प्रोजेक्ट है, कोई चीज़ है, उसको आप प्रमोट कर सकते हैं, ठीक है। उसको अगर आप प्रमोट करेंगे तो वो आपको ज़्यादा हेल्प करेगी। अगर आप नेगेटिव टेंडेंसी जो आपकी आर्ग्यूमेंट की एक बनी हुई है, उस आर्ग्यूमेंट वाली टेंडेंसी को अगर छोड़ देंगे तो वो भी आपको बहुत हेल्प करने वाली है। अगर आप नई नया घर खरीदना चाहते हैं, नई गाड़ी खरीदना चाहते हैं, नया प्लॉट खरीदना चाहते हैं, यानी कि रियल एस्टेट से रिलेटेड अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो ये मंथ आपके लिए पॉजिटिव जा सकता है, ठीक है जी। तो इन चीज़ों से आप अपने इस मंथ को और एनहांस कर सकते हैं। तो ये था छः पर्सनल मंथ के बारे में। अब बात करते हैं जिस इंसान का, जिन भी लोगों का JANUARY का जो महीना है वो पर्सनल मंथ सेवन बन रहा है, तो उनको क्या करना चाहिए, आइए देखते हैं। अगर आपका पर्सनल मंथ सात बन रहा है, यानी कि JANUARY का जो महीना है वो आपका पर्सनल मंथ सात बन रहा है, कैसे? आपका डेट प्लस आपका मंथ बर्थ का प्लस 2024 प्लस JANUARY का नंबर एक ऐड करने के बाद अगर सिंगल डिजिट में सेवन आ रहा है तो ये आपका पर्सनल मंथ सेवन है। तो ये किस चीज़ का महीना है? ये है परफेक्शन का, मेडिटेशन का, एनालिसिस का महीना है। जी हाँ, आपको स्टेबिलिटी आ सकती है, आपको पर्सनल गेन भी हो सकते हैं। जी हाँ, आप बोलोगे सात नंबर तो केतु का है, स्पिरिचुअल चीज़ों का है, मटेरियलिस्टिक चीज़ों का तो है ही नहीं। नहीं, पर्सनल मंथ जब सेवन आ जाता है तो वो कहीं ना कहीं आपको पर्सनल गेन्स भी दे जाएगा। उसके अलावा आपको आपकी पर्सनैलिटी ग्रो कर सकता है। मेडिटेशन आप जितना ज़्यादा करेंगे आपको पर्सनैलिटी में उतना ज़्यादा एक एनहांसमेंट महसूस होगा। नेगेटिव क्या हो सकता है आपके लिए? नेगेटिव हो सकता है कि आप शॉर्ट टेम्पर्ड हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा रिजर्व नेचर के हो सकते हैं, धोखाधड़ी करने का भी एक इमोशन डेवलप हो सकता है कि यार इसको धोखा दे दूँ क्या, ये ऐसा गलत करके और ये फ़ायदा अपना कर लूँ क्या, ये चीज़ भी आ सकती है। तो इस फीलिंग से थोड़ा सा बच के रहिएगा और कोई भी नई चीज़ स्टार्ट करने से बचना पड़ेगा आपको इस महीने में। अगर आप कोई भी नई चीज़ शुरू करना चाहते हैं तो उसमें थोड़ा सा रोकाव, रोक लीजिए अपने आप को, अगले महीने पे उसको हम करेंगे।
ठीक है, तो अब इस महीने को और ज़्यादा एनहांस कैसे कर सकते हो आप? वो ऐसे कर सकते हैं कि perfect everything you are doing, जो भी आप कर रहे हैं उसको परफेक्शन की तरफ लेके जाइए। जो भी कर रहे हो, चाहे छोटी से छोटी चीज़ कर रहे हो, परंतु उसको परफेक्टली करना बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा आप रिलैक्स करें टाइम टू टाइम, अपनी लाइफ को पर्सनल लेवल पे अपने आप को टाइम दीजिए, अपनी फैमिली को टाइम दीजिए, अपने आप को टाइम दीजिए और ऐसी चीज़ करिए जो आपको पीस देती हो, जो आपको हैप्पीनेस देती हो, वो चीज़ करिए। ये समय है अपनी इंट्यूशन को सुनने का, ये समय है स्पिरिचुअल बनने का, ये समय है सेल्फ डेवलपमेंट करने का। ठीक है, तो ये तीन चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पे ध्यान दीजिए। पार्टनरशिप में जान, जाने से बचिए। इस महीने में पार्टनरशिप में अगर कोई काम करने की सोच रहे हैं तो उससे अपने आप को रोक लीजिए, अगले महीने करेंगे। ठीक है जी, तो ये था सात नंबर के बारे में। अब बात करते हैं कि जिनका भी JANUARY का महीना personal number, personal month eight बन रहा है, यानी कि उनका डेट प्लस उनका मंथ जन्म का 2024 प्लस JANUARY का नंबर एक ऐड करने पर आठ आ रहा है। ठीक है, तो आठ नंबर क्या कहता है चलिए देखते हैं। तो अगर आपका पर्सनल मंथ आठ बन रहा है JANUARY का तो सावधान हो जाइए, शनि का नंबर है। नहीं, मैं ऐसा नहीं कहने वाला। अगर आपका पर्सनल मंथ आठ आ रहा है तो आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। आपको प्रमोशंस हो सकते हैं, आप नया वेंचर शुरू कर सकते हैं, आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। कोई भी अथॉरिटेटिव वाला काम अगर आप कर रहे हैं जिसमें अथॉरिटी वाली चीज़ होती है तो उसमें आपको सक्सेस मिल सकती है, या आपको एक अथॉरिटी वाली पोजीशन मिल सकती है इस महीने के अंदर। उसके अलावा रिस्पेक्ट मिल सकता है, आप जेनरस हो सकते हैं, अच्छे हो सकते हैं, लोगों की हेल्प कर सकते हैं। बहुत सारे आपको अपॉर्चुनिटी ऐसी मिलेगी कि आप अपने आप का जो पॉजिटिव साइड है उसको आगे लेकर आ सकते हैं। तो ये महीना आपके लिए अच्छा है, परंतु नेगेटिव भी है। हर चीज़ के सिक्के के दो पहलू होते हैं। नेगेटिव क्या हो सकता है, आप थोड़े से लाउड हो सकते हैं, थोड़े से ग्रीडी हो सकते हैं, और एक ईगो वाली जो चीज़ है वो कहीं ना कहीं आप में आ सकती है, उससे आपको अपने आप को बचा के रखना होगा। ठीक है जी, और इस महीने को अब एनहांस कैसे करें उसके पॉइंट्स देख लेते हैं कि कैसे कैसे आप एनहांस कर सकते हैं। बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स आप साइन कर सकते हैं, अगर आपको कुछ इन्फ्लुएंशियल लोग मिलते हैं, मुझे ऐसा लगता है मिलेंगे तो आप उनके साथ साइन कर सकते हैं। एक्सपेंशन है, एक्सपेंशन का टाइम है, एक्सपेंशन कर सकते हैं। ठीक है, बड़े कॉरपोरेशन से, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से आपका टाई अप हो सकता है। थोड़ा सा न्यूट्रल रह के काम करेंगे तो बेटर रहेगा। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं आप स्टैंडर्ड सिक्योरिटीज़ में, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट के अंदर, पर थोड़ा सा रिसर्च करके करिएगा, ज़्यादा अच्छा है। समय ये कह रहा है कि शायद आपको वेल्थ अच्छी मिल सकती है, गुड अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं, वेल्थ गेन हो सकते हैं। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अच्छी बात है, बेनिफिट है। तो आपको ये सारी चीज़ें आपको मिल सकती हैं पर्सनल मंथ आठ अगर आपका बन रहा है JANUARY के अंदर। तो, तो ये था आठ नंबर के बारे में। अब बात करते हैं अगर JANUARY का महीना आपका पर्सनल मंथ नाइन बन रहा है, यानी कि आपका डेट ऑफ बर्थ प्लस आपका डेट, आपका मंथ मंथ ऑफ बर्थ और 2024 को ऐड करके जो आपका पर्सनल ईयर बन रहा है उसमें JANUARY का एक ऐड करने के बाद अगर नाइन आ रहा है तो वो आपको क्या कुछ देने वाला है और किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, चलिए देखते हैं। तो अगर नौ बन रहा है आपका पर्सनल मंथ तो आप ब्रॉड माइंडेड हो सकते हैं। इस महीने आपका दिमाग जो है वो खुलकर काम करने वाला है। आप चैरिटेबल हो सकते हैं, लोग चैरिटी देना पसंद कर सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा सोसाइटी के टुवर्ड्स एक ऐसी भावना डेवलप हो सकती है कि यार मुझे हेल्प करनी चाहिए, कुछ अच्छा काम। लोग है ना रेजोल्यूशंस लेते हैं, तो हो सकता है आप ऐसा रेजोल्यूशन लें कि मुझे सोसाइटी की हेल्प करनी है। अगर नहीं है ऐसा तो आप ऐसा कर सकते हैं, जो कि मैं आपको बता रहा हूँ, तो आपको हेल्प मिलेगी कि शुरुआत से ही, साल के शुरुआत में ही आप चीज़ों को आगे से आगे बढ़ाकर चल सकते हैं। उसके अलावा आप दोस्तों के साथ या फैमिली के साथ हो सकता है धाम यात्रा कर सके, पिलग्रिमेज जा सकते हैं आप ऐसी जगह पे जैसे वृंदावन हो गया, मथुरा हो गया, इसी तरीके की जगहों पे आप जा सकते हैं। नेगेटिव क्या हो सकता है, आप केयरलेस हो सकते हैं, परमानेंट कोई कॉन्फ्लिक्ट डेवलप हो सकता है, थोड़े से आप इम्पल्सिव हो सकते हैं, एकदम से कोई डिसीजन ले लिया और उसमें आपको नुकसान हो, ठीक है, तो इन सब चीज़ों से बचना है। नेगेटिव और क्या हो सकता है, थोड़े से इनसेंसिटिव हो सकते हैं जैसा कि मैंने कहा, और ऐसी भावना आ सकती है कि और इसको तो मैं जान से ही मार दूं। होता है ना कई बार बहुत गुस्सा आ जाता है, तो आप कोई गलत काम में ना पड़ जाएं, इसका ध्यान रखिएगा, क्योंकि नौ आ रहा है ना तो थोड़ा सा एग्रेशन लेके आ सकता है आपके लिए, तो आपको थोड़ा सा बच के रहना पड़ेगा इस मंथ में, क्योंकि आपका ये पर्सनल मंथ नाइन आ रहा है। अब इसको एनहांस कैसे करोगे आप? एनहांस करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, क्योंकि ये महीना नौ नंबर दे रहा है आपको, तो नौ नंबर जो है वो जस्ट एक से पहले आता है, ठीक है। नेक्स्ट मंथ जो होगा वो आपके लिए पर्सनल मंथ वन बन जाएगा। तो इस मंथ में आपको पुरानी चीज़ें सब क्लियर अप करनी है। पुराना जो प्रॉब्लम चल रहा है, कोई ड्यू चल रहा है, कोई किसी से लेन देन है, उसको साफ करना है, उसको ख़त्म करना है कि नहीं यार अब मुझे आगे बढ़ना है, तो ये महीना उसके लिए बहुत अच्छा है। उसके अलावा आप क्या कर सकते हैं कि लोगों में एक सिंपथी, एक, एक, एक जिसे कहते हैं ना कि एकता वाली, यूनिटी वाली चीज़ को डेवलप कर सकते हैं। इसलिए चैरिटी वाली चीज़ों से जुड़े, ये अच्छा समय है आपके लिए। मैं दोबारा बता रहा हूँ कि चैरिटी वाली चीज़ों से जुड़ेंगे, एक ब्रदरहुड, एक यूनिवर्सल ब्रदरहुड अगर स्टैब्लिश करने की कोशिश करेंगे तो आपको यहाँ पर हेल्प मिलेगी और पूरे साल आपको उसके बेनिफिट्स मिलना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि ये रेमेडीज़ है। देखिए ये सिर्फ एक ट्रेड्स नहीं है, ये रेमेडीज़ भी है आपके लिए, ये आपको पूरे साल भर हेल्प करेंगी, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। कोई भी आपको इससे रिलेटेड क्वेश्चन है तो आप कमेंट कर सकते हैं। पर्सनल, फिर से कहूँगा कि पर्सनल मंथ निकालने में अगर आपको प्रॉब्लम आ रही होगी तो मुझे पता है कि आएगी भी, बहुत सारे लोगों को आएंगी, वो मुझे क्वेश्चन में डालेंगे, वो मेहनत नहीं करना चाहेंगे, वो उसमें अपना डेट ऑफ बर्थ और वो सब डाल देंगे और कहेंगे सी हमारा पर्सनल मंथ निकाल के दे दो आप। कोई बात नहीं, निकाल के दे देंगे, भेज देंगे आपको। ठीक है जी। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, बहुत लोगों के काम आने वाला है। पूरा महीना अभी पड़ा है हमारे सामने, तो उसमें क्या-क्या चीज़ें हो सकती है पहले से हमें पता लग जाए तो बेटर रहता है। ठीक है, थैंक यू सो मच. और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो भाई। Thank you so much for watching this video. God bless you all, all the best. Hare Krishna.